कर बताइएगा क्वेश्चन। अच्छा आ, जैसे पशु प्रजनन ये चैप्टर का नाम ही है तो पशु प्रजनन कितने प्रकार का होता है?
जी सर।
दो प्रकार का होता है।
दो प्रकार अंतः एवं बाह्य।
कौन कौन सा? अंतः प्रजनन और बाह्य प्रजनन।
बाह्य प्रजनन जी सर।
चलिए बताइए अंतः प्रजनन किसे कहते हैं?
चार से छह पीढ़ियों के संबंधित पशु का प्रजनन जो होता है।
हाँ मतलब अगर पशुओं में चार से छह पीढ़ी तक के संबंधित नर और मादा पशुओं का संभोग हो रहा है तो उसको क्या कहेंगे?
जी सर।
अंतः प्रजनन कहते हैं।
अंतः प्रजनन।
तो बाह्य प्रजनन किसे कहते हैं?
चार से छह असंबंधित नर एवं मादा के संभोग को।
हाँ चार से छह पीढ़ी तक के असंबंधित नर एवं मादा पशुओं के संभोग को क्या कहते हैं? बाह्य प्रजनन कहते हैं।
बाह्य प्रजनन।
क्लियर है ना?
जी सर।
तो अंतः प्रजनन में क्या रहेगा? चार से छह पशुओं तक के संबंधित, है ना, नर व मादा संभोग को कहेंगे।
संबंधित। जी सर।
और बाह्य में क्या रहेगा? असंबंधित रहेगा ना।
यस सर।
चलो अगला क्वेश्चन बताइए, देश में गाय की कितनी नस्लें पाई जाती हैं?
छब्बीस या सत्ताईस।
देखो गाय की वैसे नस्लें सत्ताईस पाई जाती हैं, लेकिन अगर ऑप्शन वाला रहे तो ऑप्शन में आप अट्ठाईस तो टिक करेंगे नहीं, तो अगर सत्ताईस नहीं रहेगा तो वहाँ छब्बीस टिक कर देना।
जी सर। नो सर।
क्लियर है ना? चलो अगला क्वेश्चन बताइएगा, देश में भैंस की कितनी नस्ल पाई जाती है?
सात।
सात पाई जाती हैं। चलो सातों का नाम बता दो आप।
नानी मूस भी इस
अच्छा, नानी मूस भी जामे। देखो इन्होंने एक कोड बता दिया, तो चलिए बहुत अच्छा कोड है, नानी मूस भी जामे, है ना।
जी सर। जामे।
मतलब भैंस ने क्या कहा नानी से, अब भैंस की भी नानी है, है ना, तो भैंस ने अपने नानी से कहा कि नानी मूस भी जामे, है ना।
जी सर।
तो ना से हो गया तुम्हारा नागपुरी, है ना, और नी से हो गया नीले रावी।
नाग नागपुरी ना से नीली रावी। जी सर।
तो नानी का मतलब समझ में आया, ना से नागपुरी और नी से नीली रावी।
जी सर। नीली रावी।
नानी मूस, मुँह से मुर्रा और सा से सुरती, है ना, और भी, भी से क्या हो जाएगा भदावरी, और जामे जा से जाफराबादी और में से मेहसाना।
मुर्रा। सुरती। भदावरी। जाफराबादी। मेहसाना।
तो भैंसिया ने अपने नानी से क्या कहा कि नानी मूस भी जामे।
मूस भी जी सर।
बताओ भैंस अपने ना, नानी से कह रही है। क्लियर? तो याद रहेगा ना, भैंस की सात नस्लें हैं, ना से
नी, नागपुरी।
नाग नागपुरी, नी से नीली रावी, नानी मूस, मुँह से सा से सुरती, भी से भदावरी और जा से और में से मेहसाना।
नीली रावी। मुर्रा। सुरती। भदावरी। जाफराबादी। मेहसाना।
चलो अगला क्वेश्चन बताइए, चचेरे भाई और पशुओं की बात कर रहे हैं, चचेरे भाई और बहन के मिलन को क्या कहते हैं?
जी सर। अंतरावंशीय प्रजनन।
अंतरावंश प्रजनन कहते हैं ना।
जी सर।
चलो अगला बता दीजिए, खच्चर कैसे पैदा होता है, मतलब खच्चर किसके मिलन से पैदा होता है?
गधा इंटू घोड़ी के क्रॉस।
गधा और घोड़े के मिलन से खच्चर पैदा होता है, है ना।
यस सर।
तो खच्चर आपका संकर हाइब्रिड किस्म का है।
जी सर।
क्लियर? बताओ पशुओं में भी हाइब्रिड आने लगे।
यस सर।
इसी तरह एक हाइब्रिड और आता है, कैटेलो आता है।
जी सर।
जो कैटेलो होता है ये बताओ किसके किसके क्रॉस से बनता है कैटेलो?
काटोलो।
तो कैटेलो आपका जो है गाय और भैंस के क्रॉस से कैटेलो नामक हाइब्रिड किस्म बनता है।
गाय एवं विदेशी भैंस।
क्लियर है ना? तो याद रहेगा।
Yes sir. यस.
ओके।